Hello guys, SK11 EXPERT channel में आपका स्वागत करता हूं। तो गाइज आज की इस वीडियो में मैं यहां पर बात करने वाला हूं जो आपको टाइटन वर्सेस डॉल्फिन के बीच में यहां पर मोमेंटम ओडीआई कप जो स्टार्ट हो रही है कल से, यानी कि साउथ अफ्रीका की डोमेस्टिक ओडीआई कप कल से स्टार्ट हो रही है, उसका गाइज ये पहला मैच आपको खेला जाता दिखेगा। और गाइज ये मैच आपके लिए जैकपॉट बन सकता है स्मॉल लीग के लिए। मैं पहले ही आपको बता देता हूँ, आप इस मैच में बहुत अच्छी इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं। मैं भी बहुत अच्छा इन्वेस्ट करने वाला हूं, मैं भी यहां पर 500 तक का इन्वेस्ट करने वाला हूं। आप भी गाइज इस मैच में काफ़ी अच्छा इन्वेस्ट कर सकते हैं। मुझे पूरी उम्मीद है कि आप इस मैच में काफ़ी अच्छी विनिंग करने वाले हैं, बिकॉज गाइज ये पहला मैच है और काफ़ी बड़े बड़े चेंजेस हैं, बहुत बड़े बड़े प्लेयर्स ऐसे भी हैं जो कि नहीं खेलने वाले हैं। तो वो सब कुछ मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा। दोनों टीम्स ने स्क्वाड यहाँ पर डिक्लेयर किया, वो पहले मैं आपको दिखाऊंगा। उसके अलावा गाइज जो जो प्लेयर्स हैं स्क्वाड में दोनों टीम्स के सभी प्लेयर्स के गाइज मैं आपको फुल स्टैट्स प्लस इन्फॉर्मेशन दूंगा। और गाइज जो मैं आपको फुल स्टैट्स बताऊंगा वो गाइज आपको कोई नहीं बताने वाला है। और गाइज एक बात मैं गारंटी बोल रहा हूँ, अगर आप इस वीडियो को शुरू से अंत तक देखेंगे तो आप ज़रूर कुछ ना कुछ ज़रूर सीख कर जाने वाले हैं। और आप, मुझे उम्मीद है आप बहुत अच्छी टीम यहाँ पर स्मॉल लीग में आप अपने आप अपने खुद से भी आप बना सकते हैं। उसके अलावा ग्रैंड लीग में भी आप काफ़ी अच्छी विनिंग कर सकते हैं। पहले गाइस मैं आपको पिच के बारे में बता दूं तो ये गाइस पहला मैच रहेगा, तो गाइस फ्रेश पिच रहने की उम्मीद है। शुरुआत में थोड़ी स्विंग मिल सकती है, नहीं तो बैटिंग के लिए काफ़ी अच्छी पिच रहने वाली है। अब चलिए गाइस अब हम यहाँ पर बात कर लेते हैं मैच के बारे में। तो गाइस यहाँ पर पहले मैं आपको स्क्वाड दिखा देता हूँ दोनों टीम्स का। ये आप यहाँ पर पहले स्क्वाड देख लीजिए डॉल्फिन्स का। डॉल्फिन्स के प्लेयर्स गाइज आपको इन्हीं स्क्वाड में से खेलते दिखेंगे, ध्यान रखिए, आप इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। इन्हीं में से आपको यहाँ पर प्लेयर्स खेलते दिखेंगे डॉल्फिन्स की तरफ से। काफ़ी बड़े बड़े चेंजेस हैं, आप देख सकते हैं। अब चलिए गाइस मैं आपको दूसरी टीम का यहाँ पर स्क्वाड दिखाता हूँ। ये गाइस यहाँ पर स्क्वाड है टाइटंस का, आप एक एक कर कर सभी प्लेयर्स के नाम देख सकते हैं, और नहीं तो ये मैं आपको यहाँ पर दे रहा हूँ ऑप्शन, आप स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं। इन्हीं में से गाइस आपको प्लेयर्स खेलते दिखेंगे। अब चलिए गाइस अब हम चलते हैं असली यहाँ पर इंफॉर्मेशन और स्टैट्स पर, जो कि शायद ही आपको कोई बताएगा। पहले गाइस मैं आपको यहाँ पर टाइटंस के ऑल प्लेयर्स के आप यहाँ पर फुल स्टैट्स देख सकते हैं। यहाँ पर पहले हम स्टार्ट करते हैं उनके जो विकेट कीपर इस मैच में खेलने वाले हैं आर हेरमैन, वो गाइस लेफ्ट हैंड बैट्समैन है और वो आपको विकेट कीपिंग करते दिखेंगे। और गाइस मैंने उनके बारे में तो बहुत कम स्टैट्स अवेलेबल है। और गाइस ये जो मैच खेले थे वो 2017 में खेले थे लिस्टे मैच आर हिरमैन, और उसी का यहाँ पर स्टैट्स अवेलेबल है, आप स्टैट देख सकते हैं। 22 मैच में 830 रन है, एवरेज 45 का है। तो गाइज इनको आप ग्रैंड लीग में ट्राई कर सकते हैं। मैं स्मॉल लीग में रिस्क नहीं लूंगा, लेकिन आप ग्रैंड लीग में डेफिनेटली ट्राई करिएगा बिकॉज इनका एवरेज अच्छा है। अब हम आगे बढ़ते हैं, बात करते हैं बैटिंग सेक्शन में जो सबसे मेन प्लेयर आपको टाइटंस की तरफ से देखने को मिलेंगे, जो कि है थेनस डी ब्राइन, जो कि गाइस साउथ अफ्रीका के लिए इंटरनेशनल मैचेस भी खेल चुके हैं, खासकर कि टेस्ट। टेस्ट गाइज ये पिछले साल भी खेल रहे थे। 11 टेस्ट में इनके चार रन है साउथ अफ्रीका के लिए। उसके अलावा गाइस जो भी हाल में यहाँ पर जो डोमेस्टिक यहाँ पर टेस्ट सीरीज हुई है, जिसको यहाँ पर साउथ अफ्रीका में क्या कहा जाता है फोर डे फ्रैंकिस सीरीज, जो कि अभी एक दो महीने पहले ही खत्म हुई है, उसमें गाइज यहाँ पर चार मैचों में इन्होंने 207 रन बनाए हैं। आप देख सकते हैं मैंने स्टैट्स लिख दिया है। उसके अलावा गाइज ये वनडे कप पिछले साल के स्टैट्स है, तीन मैच में 100 रन थे पिछले साल वनडे कप में, जो कि गाइज हुआ था पिछले साल, उसका स्टैट्स है। उसके अलावा गाइज फिर रोजियर के बारे में बात करें तो रोजियर का भी यहाँ पर चांस है कि वो आपको ओपन या फिर मिडल ऑर्डर में खेलते दिखेंगे। इनका गाइस जो यहाँ पर अभी फोर डे फ्रैंकिस वाले मैचेस हुए वो अच्छे नहीं गए हैं, दो मैच में नौ रन ही बना पाए हैं। लेकिन गाइस पिछले साल का जो वनडे कप था उसमें तीन मैचों में इन्होंने एक सौ इकतीस रन बनाए थे, जिसमें एक सेंचुरी भी शामिल था। तो ग्रैंड लीग में आपके लिए अच्छे ऑप्शन रोजियर बन सकते हैं। नेक्स्ट ऑप्शन है Henry Davids. Henry Davids guys यहाँ पर साउथ अफ्रीका के लिए भी इंटरनेशनल क्रिकेट खेले हैं और काफ़ी जगह आपने इनको खेलते देखा भी होगा। अभी 40 साल के हो चुके हैं और काफ़ी कम क्रिकेट खेलते हैं, तो मैं नहीं बोल सकता कितने अच्छे फॉर्म में रहेंगे। लेकिन पिछले साल की आप अगर यहाँ पर स्टैट्स देखेंगे वनडे कप के तो चार मैच में 118 रन थे। अगले प्लेयर पर चलते हैं जो कि है यहाँ पर ग्रैंड थॉम्पसन, जिनके गाइज अभी जो यहाँ पर फोर डे वाले मैचेस हुए उसमें तीन मैच में तैंतीस रन है और तीन विकेट है, जो कि बहुत ख़राब रिकॉर्ड है इनका। उसके अलावा पिछले साल की अगर मैं बात करूँ वनडे कप की तो सात मैच में दो सौ पाँच रन है और दो विकेट है। तो ये भी गाइज उतने कुछ खास तो प्लेयर नहीं है, लेकिन फिर भी अगर आप ट्राई करना चाहते हैं तो ग्रैंड लीग में कर सकते हैं। नेक्स्ट ऑप्शन है डी गालिम, जिनको कोई नहीं लेगा और स्मॉल लीग में आपके लिए कैप्टन वाइस कैप्टन की भी ऑप्शन है। वो क्यों है मैं आप, अभी आपको बताता हूँ। डी गालिम गाइस जो अभी फोर डे मैचेस खत्म हुई है उसमें तीन मैचेस खेले हैं जिसमें उन्होंने एक सौ पच्चीस रन बनाए हैं और पाँच विकेट भी लिए हैं। तो देख सकते हैं काफ़ी अच्छा इनका रिकॉर्ड है। उसके अलावा पिछले साल भी जो मोमेंटम वनडे कप हुआ था उसमें छः मैच में इन्होंने ग्यारह विकेट इनको मिला था छः मैच में और उसके अलावा थर्टी एट रन भी किए थे। तो काफ़ी अच्छे गालिन प्लेयर है गाइज और ग्रैंड लीग में आपके लिए कैप्टन की बेस्ट ऑप्शन भी है और स्मॉल लीग में भी आप चाहे तो कैप्टन वाइस कैप्टन कर सकते हैं। उसके अलावा नेक्स्ट ऑप्शन है एम आर्नोल्ड, ये भी एक अच्छे ऑलराउंडर है गाइस। अड़तालीस मैच में सात सौ उनसठ रन है, पचहत्तर विकेट भी है। ये लिस्टे का रिकॉर्ड है, यानी कि ओडीआई डोमेस्टिक का पूरे करियर का इनका रिकॉर्ड है। उसके अलावा पिछले साल तीन मैच में पंद्रह रन थे और तीन विकेट थे। गाइस बेसिकली यह एक बॉलिंग ऑलराउंडर है। नेक्स्ट ऑप्शन पर चलते हैं गाइस, जो कि आपका इस मैच में गेम चेंजर हो सकता है। अगर आपको एन ब्रांड खेलते दिखते हैं तो डेफिनेटली आपको स्मॉल लीग में लेना है, मैं तो जरूर लूँगा, और ग्रैंड लीग में आंख बंद करके आपको कैप्टन कर देना है। बिकॉज अभी जो यहाँ पर फोर डे यहाँ पर सीरीज खत्म हुई है, दो मैच ही उसमें खेले हैं गाइस, देख सकते हैं। ये लेफ्ट हैंड बैट, बैटिंग करते हैं और लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स बॉलिंग करते हैं। दो मैच में 141 रन और छः विकेट। काफ़ी यंग प्लेयर है, बहुत अच्छा इनका मुझे लगा यहाँ पर स्टैट्स, इस साल काफ़ी अच्छा खेले यहाँ पर फोर डे फ्रेंड की सीरीज। तो अगर इनको चांस मिलता है तो बहुत अच्छी ऑप्शन आपके लिए कैप्टन वाइस कैप्टन की ग्रैंड लीग में रहने वाली है। डेफिनेटली गाइस आप स्मॉल लीग में भी इनको एज अ नॉर्मल प्लेयर तो आपको जरूर लेना है। उसके अलावा नेक्स्ट ऑप्शन है एस मखानिया, जिनके चार मैच में दो सौ रन है।
उसके अलावा नेक्स्ट ऑप्शन के बारे में गाइस यहाँ पर मैं बात करूँ तो वो है यहाँ पर तबरेज़ शम्सी, जो जिनके बारे में आप जानते होंगे, साउथ अफ्रीका के अभी सबसे मेन यहाँ पर स्पिनर यही है, जो कि लेफ्ट आर्म लेग स्पिन करते हैं, लेफ्ट आर्म चाइना मैन मुझे बोलना चाहिए गाइस। और इस साल जो अभी फोर डे फ्रेंड की सीरीज खत्म हुई है, दो मैच में इन्होंने पंद्रह विकेट लिए हैं, देख सकते हैं काफ़ी अच्छे हैं। और ये भी कैप्टनसी की बहुत अच्छी ऑप्शन ग्रैंड लीग में बन सकते हैं, क्योंकि गाइस इनके पास बहुत अच्छी काबिलियत है और यह एक मैच में तीन से चार विकेट भी ले सकते हैं। नेक्स्ट ऑप्शन है काइली अबॉट, जो कि फिर से अपने देश में वापस आए हैं खेलने के लिए क्रिकेट, क्योंकि अभी जानते हैं गाइस यूके में कोविड फैला हुआ है, जिससे वहाँ पर काउंटी क्रिकेट बंद है, तो काइली अबॉट फिर से यहाँ पर वापस आ गए हैं साउथ अफ्रीका के डोमेस्टिक टीम में। ये गाइस साउथ अफ्रीका के लिए इंटरनेशनल मैचेस भी खेले हैं। मैंने ओडीआई का आपको यहाँ पर स्टैट्स दिया है, अट्ठाईस मैच में इनके चौंतीस विकेट हैं। उसके अलावा नेक्स्ट ऑप्शन है लिजार्ड विलियम्स, जो कि आपको बॉलिंग में देखने को मिलेंगे। इनका फोर डे सीरीज का आप देख सकते हैं स्टैट्स, चार मैच में सोलह विकेट। तो लिजार्ड विलियम्स का भी गाइस काफ़ी अच्छा परफॉर्मेंस रहा है इस साल फोर डे गेम्स में, तो मुझे लगता है इनको भी जरूर चांस मिलेगा। नेक्स्ट ऑप्शन है टी नटीनी, जो कि आप गाइस यहाँ पर देख सकते हैं कि किस प्रकार के बॉलर है। जैसे मैं एग्जांपल बता देता हूँ, लिजार्ड विलियम्स है राइट आर्म फास्ट मीडियम और नटीनी है राइट आर्म फास्ट। तो ध्यान रखिएगा, मैंने लिख दिया है सारा कुछ। दो मैच में इनके सात विकेट है इस साल, उसके अलावा पिछले साल भी वनडे कप में नौ मैच में चौदह विकेट हैं, तो ये भी इंपॉर्टेंट ऑप्शन है और ये भी इनके भी खेलने के हाई चांस है और मैं आपको मैं अपनी टीम में इनको जरूर लेने वाला हूं। नेक्स्ट ऑप्शन है जी मैखोलवा, जिनको मैं रिकमेंड नहीं करूंगा ट्राई करने का, खेलने का भी कम चांस है, आप स्टैट देख सकते हैं। जूनियर डाला, जो कि साउथ अफ्रीका के टीम के साथ ही घूमते रहते हैं, काफ़ी ज़्यादा तो नहीं खेले साउथ अफ्रीका के लिए, लेकिन टी ट्वेंटी काफ़ी खेले हैं, ग्यारह बारह मैच खेले हैं। और ये जो फ्रेंड की सीरीज खत्म हुई है उसमें दो मैच में पाँच विकेट हैं। ये आपको खेलते दिखेंगे, आप ट्राई करना चाहते हैं तो कर सकते हैं, लेकिन गाइज मैं इनसे ऊपर प्रेफर यहाँ पर करूँगा लिजार्ड विलियम्स और नटीनी को। ये गाइज आपकी चॉइस रहेगी, लेकिन मैं लिजार्ड विलियम्स और नटीनी को ज़्यादा प्रेफर करूंगा। नेक्स्ट ऑप्शन है ओ केले, जिनके गाइज यहाँ पर पाँच मैच में ग्यारह विकेट हैं, अभी जो खत्म हुई है फोर डे फ्रेंड की सीरीज। और उसके अलावा पिछले साल इनके वनडे कप में छः मैच में नौ विकेट थे। तो गाइज ये स्टैट्स है ऑल प्लेयर्स के टाइटंस के जो कि स्क्वाड में है। मैंने आपको फुल स्टैट्स बता दिए हैं और इन्फॉर्मेशन भी दे दी है सभी प्लेयर्स के बारे में। आशा करता हूँ गाइज आपका डाउट क्लियर हो गया होगा। बैटिंग ऑर्डर गाइज मैं अभी नहीं बता सकता, वो तो टॉस होने के बाद ही पता चलेगा, क्योंकि प्रेडिक्ट करना काफ़ी मुश्किल है। फिर भी गाइज मैं आपको बता देता हूँ, यहाँ पर हेयरमैन आपको मिडल ऑर्डर में खेलते दिख जाएंगे पाँचवें या फिर छठे नंबर पर, थेनस डी ब्राइन ओपन या फिर तीसरे नंबर पर, रोजियर अगर ओपन करते तो ओपन, नहीं तो middle order, Henry Davids open open, G Thompson चौथे या फिर पाँचवें नंबर, गालेन आपको छठे या फिर सातवें नंबर, आर्नोल्ड आठ आठवें नंबर अगर खेलते हैं तो, अगर ब्रांड खेलते हैं तो तीसरे या फिर चौथे नंबर। और गाइज अगर बॉलिंग में तो मैंने आपको सारा कुछ क्लियर कर ही दिया हूं। और गाइज अगर मैं इंपॉर्टेंट प्लेयर आपको बताऊं टाइटंस की तरफ से तो ये वो यहाँ पर रहेंगे थेनस डी ब्राइन। और गाइज बात करूं तो डी रोजियर, उसके अलावा डी गैलिम और गाइस यहाँ पर एन ब्रांड खेलते हैं, तो ये इंपॉर्टेंट रहेंगे। बॉलिंग में तबरियाज शमसी और यहाँ पर बात करूँ गाइस तो लिजार्ड विलियम्स और टी नटीनी, ये सब इंपॉर्टेंट प्लेयर्स हैं। अगर ये इनमें से आपको खेलते दिखते हैं तो आप इनमें से प्लेयर सेलेक्ट करने की पूरी कोशिश करें। अब चलिए गाइस हम दूसरी टीम पर चलते हैं। इस टीम का गाइस हम जल्दी जल्दी यहाँ पर स्टैट्स देखने वाले हैं। मैं सारा प्लेयर्स का आपको स्टैट्स नहीं बताऊंगा, आप खुद ही देख लीजिएगा बिकॉज वीडियो काफ़ी लंबी हो जाएगी। तो चलिए गाइस ये आप यहाँ पर डॉल्फिन्स के ऑल प्लेयर्स के फुल स्टैट देख सकते हैं। मैं सिर्फ गाइस आपको यहाँ पर एक एग्जांपल में बता देता हूँ कि ये किस तरह के स्टैट्स हैं। जैसे मैं एग्जांपल में बता देता हूँ जो आपको विकेट कीपिंग में इस मैच में खेलते दिखेंगे डॉल्फिन्स की तरफ से, जो कि है जी रोलेप्सन, जिनको बहुत कम लोगों ने सेलेक्ट किया है। इनके चार मैच में तिरानवे रन ही है फोर डे सीरीज में इस साल। लेकिन गाइज वनडे कप जो हुई थी पिछले साल उसमें इन्होंने आग लगा दी थी, दस मैच में इनके पाँच सौ अट्ठासी रन थे। तो बहुत अच्छी ऑप्शन है कैप्टनसी की भी, आप इन, इनको कैप्टन भी कर सकते हैं। स्मॉल लीग में भी रिस्क लेना चाहते हैं तो ले सकते हैं। ये आपको ओपन करते दिखेंगे। तो गाइज इसी तरह के स्टैट्स मैंने सारे नीचे लिखे हैं, आप देख सकते हैं। वहीं पर गाइज आप यहाँ पर मोशेले का भी स्टैट देख सकते हैं। इन इनका खेलने का कम चांस है। एकरमैन फिर आपको खेलते दिखेंगे, ये अच्छे प्लेयर हैं, तीसरे नंबर पर आपको खेलते दिखेंगे। जॉन्डो का आप स्टैट देख सकते हैं, मिलर का देख सकते हैं, मिलर का तो दिखाने का कोई ज़रूरत नहीं है। मुत्तु स्वामी का गाइज आप स्पेशली स्टैट्स देखिए, जो अभी यहाँ पर फोर डे फ्रेंड की सीरीज खत्म हुई है, चार मैच में एक सौ सड़सठ रन सड़सठ रन और सोलह विकेट, काफ़ी अच्छे फॉर्म में है मुत्तु स्वामी। तो ये भी आपके लिए बहुत अच्छी डिफरेंशियल पिक बन सकते हैं। ये गाइस लेफ्ट हैंड बैटिंग करते हैं और लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स यहाँ पर बॉलिंग करते हैं। और ये गाइस साउथ अफ्रीका के लिए पिछले साल इन्होंने टेस्ट में भी डेब्यू किया है, तो बहुत अच्छे प्लेयर रहेंगे। फेलोकुआयो के बारे में बताने की कोई ज़रूरत नहीं है, आपको पता ही होगा। उसके अलावा एक और अच्छे प्लेयर रहेंगे अगर चांस मिलता है तो, जिनका खेलने का कम चांस है वो है आर डी स्वाड, जो कि लेफ्ट आर्म बैटिंग करते हैं और बॉलिंग गाइस कैसे करते हैं मुझे पता नहीं है, लेफ्ट आर्म फास्ट ही करते होंगे। अभी जो फ्रेंड की सीरीज खत्म हुई है, चार मैच में एक सौ बासठ रन और छः विकेट, तो ये भी अगर खेलेंगे तो आपके लिए ग्रैंड लीग में बहुत अच्छे ऑप्शन है। सुब्रेन इंपॉर्टेंट प्लेयर है, टीम के कैप्टन है, पिछले साल का भी वनडे कप का स्टैट्स बेट अच्छा है और इस साल फ्रेंड की सीरीज का भी स्टैट्स अच्छा है, तो आप इनको जरूर ट्राई करें। फ्राइलिंग उतना क्रिकेट नहीं खेले हाल में, लेकिन फिर भी एक इंपॉर्टेंट प्लेयर है। पिछले साल इनका वनडे कप काफ़ी अच्छा गया था क्योंकि विकेट इन्होंने काफ़ी अच्छे लिए हैं। मुंगरो गाइस ये भी एक इंपॉर्टेंट बॉलर बन सकते हैं इस टीम की तरफ से, पिछले साल का आप स्टैट देख सकते हैं। उसके अलावा बार्टमैन, ये मुझे लगता है मुंगरो से ज़्यादा अच्छे बॉलर रहेंगे। इनके चार मैच में सात विकेट हैं यहाँ पर, इस साल चार मैच में सात विकेट हैं, फोर डे फ्रेंड की सीरीज में देख सकते हैं। और जो एक प्लेयर है जिनको ड्रीम इलेवन में बहुत ज़्यादा लोगों ने सेलेक्ट किया है, उनका यहाँ पर नाम है डुडेगन। जिनका देख सकते हैं गाइस पिछले साल एक ही मैच खेले जिनमें एक विकेट ही मिला। मैं आपको रिकमेंड नहीं करूंगा कि आप मत ट्राई करें, मुझे लगता भी नहीं है ये खेलने वाले हैं। अब चलिए गाइस मैं आपको इंपॉर्टेंट प्लेयर बता देता हूँ। तो सबसे इंपॉर्टेंट प्लेयर रहेंगे यहाँ पर रोलेप्सन, जो कि आपको ओपन करते दिखेंगे। पिछले साल का स्टैट्स बहुत अच्छा है, इस साल भले ही उतना अच्छा नहीं कर पाए हैं फोर डे फ्रेंड की सीरीज में, लेकिन बहुत अच्छा कर सकते हैं।
उसके अलावा इंपॉर्टेंट रहेंगे मार्कस एकरमैन, ये भी एक अच्छे प्लेयर हैं, मिडल ऑर्डर में आपको तीसरे नंबर पर या फिर चौथे नंबर पर दिखेंगे, ये इंपॉर्टेंट है। जॉन्डो को आप ट्राई करना चाहते हैं तो गाइज कर सकते हैं, इनका अभी फ्रेंड की सीरीज काफ़ी अच्छा गया है तो ये भी इंपॉर्टेंट प्लेयर बनते हैं। मिलर तो इंपॉर्टेंट है ही, मुत्तु स्वामी बहुत इंपॉर्टेंट रहेंगे, कैप्टनसी की बेस्ट ऑप्शन इस मैच में मुत्तु स्वामी ही रहेंगे गाइज, मुझे जैसा लगता है। फेलक्वायो मैं उतना इंपॉर्टेंट वैसे गाइज मानना ही चाहिए क्योंकि ये इंटरनेशनल प्लेयर है, तो इंपॉर्टेंट बन सकते हैं। सुबरेन इंपॉर्टेंट रहेंगे और फ्राइलिंग भी इंपॉर्टेंट रहेंगे। और बॉलिंग में से आप गाइस यहाँ पर मुंगरो या फिर बाटमैन में से किसी एक को ले सकते हैं, आप जिसे लेना चाहते हैं उसे ले सकते हैं। तो ये सब गाइस कुछ इंपॉर्टेंट प्लेयर्स रहेंगे। बैटिंग ऑर्डर अगर मैं आपको बता दूं तो रोलेप्सन आपको ओपन करते दिखेंगे, उसके अलावा एकरमैन तीसरे या फिर चौथे नंबर पर, जॉन्डो आपको चौथे या पाँचवें नंबर पर, मिलर पाँचवें नंबर पर आएंगे, मुत्तु स्वामी छठे छठे नंबर पर, फेलक्वायो सातवें नंबर पर, उसके अलावा फ्राइलिंग अगर खेलते हैं तो आठवें नंबर पर, सुबरेन आपको नौवें नंबर पर। और गाइज यहाँ पर बात करूँ तो बॉलर में आपको मुंगरो और बाटमैन दोनों खेलते दिख सकते हैं। तो गाइज ये सब कुछ इंपॉर्टेंट प्लेयर्स हैं डॉल्फिन्स की तरफ से और टाइटन्स की तरफ से मैंने ऑलरेडी आपको बता दिए सारे इंपॉर्टेंट प्लेयर। तो गाइज वीडियो काफ़ी लंबी हो रही है, तो गाइज मैं आपको सीधे अब अब मैं अपनी स्मॉल लीग की final team आपको दिखा देता हूँ, जो कि गाइज मैंने क्रिएट करके रखी है। आपको मैंने गाइज सभी प्लेयर्स के बारे में पूरी इन्फॉर्मेशन दे दी है। और गाइज ध्यान रखिए, पहले मैं आपको ये बता दूं कि कौन-कौन से प्लेयर इस मैच में नहीं खेलेंगे। मैंने स्क्वाड आपको दिखा दिया, आप चेकआउट जरूर कर लीजिएगा कि कौन-कौन प्लेयर नहीं खेलेंगे। पहले तो विकेट कीपर पर आएंगे तो डिकॉक क्लासन तो खेलने ही नहीं वाले स्क्वाड में नहीं है, मत ट्राई करिए, मौसले का भी कम चांस है। तो डिकॉक क्लासन को आपको नहीं लेना है, ये बड़े प्लेयर्स हैं जो कि नहीं खेलेंगे। फैफ डुप्लेसी नहीं खेलेंगे, सील एरवे नहीं खेलेंगे, मैं रिपीट कर रहा हूँ गाइज, आप ध्यान रखिए। डीन एल्गर भी नहीं है, ये तीनों नहीं खेलेंगे बैटिंग सेक्शन में। और गाइज यहाँ पर बात करूँ तो कीगन पेटरसन भी नहीं है, तो इधर भी मत ट्राई करिएगा। और ऑलराउंडर की अगर मैं बात करूँ तो ऑलराउंडर में यहाँ पर मार्करम आपको नहीं दिखेंगे, इंटरनेशनल ड्यूटी पर हैं। और गाइस यहाँ पर बात करूँ तो सभी रहेंगे। और बॉलिंग में गाइस आपको लुंगी एनगिडी नहीं देखने को मिलेंगे, डेल स्टेन नहीं है, महाराज नहीं है, कार्टराइट है या नहीं गाइस आप एक बार देख लीजिएगा स्क्वाड में। कैले डाला विलियम्स है और डुप्लेविन भी नहीं है। और गाइज यहाँ पर एबॉट है तो आप लेना चाहते हैं ग्रैंड लीग में ले। और गाइज यहाँ पर नीचे से कुछ खास नहीं है। तो गाइज जो बड़े बड़े प्लेयर्स हैं वो नहीं खेलने वाले हैं, उनके बारे में मैंने आपको बता दिया। अब चलिए गाइज मैं आपको स्मॉल लीग का अभी के लिए जो मैंने टीम की है उसका प्रीव्यू दिखा देता हूँ। तो ये गाइज मैंने अभी के लिए अपनी स्मॉल लीग की टीम बनाई है, आप यहाँ पर देख सकते हैं। मैंने ज़्यादा फेवर यहाँ पर डॉल्फिन को किया बिकॉज इनके पास ज़्यादा बेटर मुझे प्लेयर लगे हैं इस कारण से। लेकिन गाइज मैं यहाँ पर डेफिनेटली चेंजेस करने वाला हूँ। पहले गाइज आप यहाँ पर टीम का प्रीव्यू देख लें। कैप्टनसी मैंने दी है मुत्तु स्वामी को, ऑलरेडी मैंने आपको पहले बता दिया वीडियो में कि सबसे बेस्ट ऑप्शन मुत्तु स्वामी ही रहेंगे कैप्टनसी की, और वाइस कैप्टनसी मेरी जाएगी डी जैलम को। ये भी एक अच्छे प्लेयर है, मैंने दोनों ऑलराउंडर पर यहाँ पर रिस्क लिया हूँ। उसके अलावा जो आपके पास ऑप्शन में है मिलर की गाइस मैं आपको ऑप्शन देता, लेकिन गाइस यहाँ पर मिलर काफ़ी दिन बाद खेलने वाले हैं तो मैं आपको रिकमेंड नहीं करूँगा कि आप इनको स्मॉल लीग में ट्राई करें कैप्टन।
बहुत लोग लाएंगे लेकिन मैं करने नहीं वाला हूं, आप करना चाहते कर सकते हैं लेकिन ग्रैंड लीग में करें। उसके अलावा स्मॉल लीग के लिए रोलेप्सन बहुत अच्छे हैं, आप इनको ट्राई करें, मैं भी इनको कर सकता हूं। और गाइस मुत्तुस्वामी गालिन तो हो ही गए। और गाइस अगर आप यहाँ पर करना चाहते हैं किसी को ट्राई तो यहाँ पर मार्कस एकरमैन को भी कर सकते हैं, ये भी इंपॉर्टेंट प्लेयर बन सकते हैं। और बॉलिंग में से शमसी को आप ग्रैंड लीग में जरूर ट्राई करिएगा, स्मॉल लीग में भी रिस्क लेना चाहते हैं तो ले सकते हैं। ये गाइस मेरी अभी के लिए टीम है, लेकिन आप जानते ही हैं final team मैं आपको कहाँ देता हूँ, अपने टेलीग्राम चैनल पर। तो अगर आप अभी तक हमारे टेलीग्राम चैनल पर ज्वाइन नहीं हुए हैं तो ज्वाइन कर लीजिए, ये हमारे टेलीग्राम का चैनल है। यहीं पर गाइस मैं आपको final team अपडेट करता हूँ, यहाँ पर मैं आपको सारी मैचेस की टीम प्रोवाइड करने की कोशिश करता हूँ जो मैं यहाँ पर खेलता हूँ। और गाइस आज की भी आप यहाँ पर विनिंग देख सकते हैं, ओडिशा टी ट्वेंटी वाली मैच की विनिंग है। यहाँ पर गाइस मैं ग्रैंड लीग जीतने से मात्र बीस पॉइंट से चूक गया हूँ और वही सेम टी है टीम है जो मैंने आपको यहाँ पर प्रोवाइड की है, उसी सेम टीम के साथ मैं यहाँ पर खेला हूँ और ग्रैंड लीग जीतते जीतते मैं रह गया। तो गाइस आप भी बहुत अच्छी विनिंग कर सकते हैं। अगर आप, आप अच्छी विनिंग करना चाहते हैं तो आप हमारे टेलीग्राम चैनल पर ज्वाइन कर सकते हैं, because guys यहीं पर मैं आपको हर मैचेस की final team अपडेट करता हूं और इस मैच की भी मैं आपको final team यहीं पर अपडेट करने वाला हूं। तो गाइज आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, आप उस पर क्लिक कर कर ज्वाइन कर सकते हैं। तो गाइज वीडियो काफ़ी लंबी हो रही है तो मैं यहीं पर वीडियो को ख़त्म करता हूँ। गाइज अगर वीडियो आपको अच्छा लगा हो, गाइज बहुत मेहनत लगी है स्टैट्स ढूंढने में, दो से तीन घंटे लगे हैं पूरे। तो अगर आप मेरी हार्डवर्क आपको अच्छी लगती है तो आप प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दें, शेयर करना ना भूलें। और अगर अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को भी ऑन कर लें और आने वाली वीडियोज़ के लिए चैनल के साथ बने रहें और कमेंट करके ज़रूर बताएं कि आपको ये वीडियो कैसा लगा। तो बस गाइज इस वीडियो में इतना ही, मिलता हूं मैं आपसे बहुत जल्द अगले वीडियो में।